Hello friends, स्वागत है आप सभी का मेरे channel Shiv twin flame journey पर। माय लविंग ट्विन सोल्स, आप सबों को बहुत बहुत प्यार एवं आभार। जितने भी नए सोल मेरे इस चैनल पर आए हुए हैं उन सभी का स्वागत करती हूँ। क्या twinflames के past life connection होते हैं? अगर आप twin flame journey में हैं, अपने ट्विन के साथ हैं, तो निश्चित ही आपके मन में भी यह विचार आता होगा कि क्या मेरे ट्विन के साथ मेरा past life connection है। तो आज हम बात करेंगे इसी विषय पर। प्रियो, ये twin flame journey बहुत ही अद्भुत, रोचक और दिव्य जर्नी है। ये ईश्वर की जर्नी है, ये सोल की जर्नी है, ये नॉर्मल जर्नी से अलग है। नॉर्मल जर्नी में दो लोग एक साथ ज़िंदगी बिताते हैं, लेकिन उन्हें कभी भी पता नहीं चल पाता कि उनके भीतर शिव शक्ति एनर्जी है। लेकिन twin flame journey के लोग ये जानते हैं कि शिव शक्ति क्या होती है। यही कुंडलिनी के माध्यम से आपको चेतना के स्तर पर आगे बढ़ाती है, जिससे आपका डिवाइन से सोल मर्जिंग होता है। अगर हम बात करें एक सोलमेट कनेक्शन की या कार्मिक कनेक्शन की, तो इसमें दो लोग एक साथ रहते तो हैं, लेकिन वो फिजिकली अलग-अलग फॉर्म में हैं और उसके साथ ही उनकी सोल भी अलग है। अगर एक सोलमेट कपल है तो उनकी बॉडी अलग है और उनकी सोल भी अलग है। उसी प्रकार एक कार्मिक कनेक्शन में भी होता है। इसीलिए एक सोलमेट को आप लॉ ऑफ अट्रैक्शन के द्वारा मैनिफेस्ट कर सकते हैं, क्योंकि वो एक अलग सोल है। लेकिन twin flame journey में आप अपने ट्विन को मैनिफेस्ट नहीं कर सकते, क्योंकि वो आपकी ही सोल है। twin flame journey इतनी अद्भुत क्यों है? क्योंकि यहाँ पर दो शरीर है और एक आत्मा, दो जिस्म एक जान जिसे कहा जाता है, जो दिखाई तो देते हैं अलग-अलग फिजिकल फॉर्म में, लेकिन उनकी आत्मा एक ही होती है। इस twin flame journey में जब भी आप अपने ट्विन से मिलाए जाते हैं तो डिवाइन टाइम के अनुसार मिलाए जाते हैं, और ये बड़े भाग्य की बात होती है, क्योंकि बहुत से ऐसे लोग होते हैं जो अपनी पूरी ज़िंदगी में अपने ट्विन से मिल भी नहीं पाते। तो जब भी आप अपने ट्विन से मिलते हैं तो ये एक ऐसा मौका होता है कि आप अपने उद्देश्य तक पहुँचे, क्योंकि आपका ट्विन आपको जागृत करने के लिए, आपको आपके उद्देश्य से जोड़ने के लिए आता है। तो जब भी आप अपने ट्विन से मिलते हैं तो आपको past life connection महसूस होता है। इस बात को कैसे जानेंगे? तो आज मैं कुछ ऐसी बातें आपको बता रही हूँ। फर्स्ट है थ्री डी में यूनियन।
जब आप थ्री डी प्लेन पर पहली बार मिलते हैं, उस पहली मुलाकात में ही आपकी सोल अपने ट्विन की सोल को पहचान जाती है। उसको पता चल जाता है कि जिसको मैं ज़िंदगी भर से ढूंढ रहा था या ढूंढ रही थी, वो मुझे मिल गया है। उस वक्त उसे संतुष्टि का भाव महसूस होता है, कंप्लीटनेस फील होता है कि मेरा इंतज़ार खत्म हुआ। इस स्थिति में आप अपने ट्विन से बार-बार मिलना चाहते हैं, उसे देखना चाहते हैं, क्योंकि वो आपको अपना सा लगता है और उस पर आपको बहुत ज़्यादा प्यार आता है, इतना ज़्यादा प्यार जिसकी कोई लिमिट ही नहीं है। ट्विन से मुलाकात, उनसे बातें करना, उनसे मिलना और उसके बाद आपकी रूह उन्हें ही चाहने लगती है। जब वो आपके साथ होते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि पूरी दुनिया की खुशी मेरे साथ है, और जब वो नहीं होते तो ऐसा लगता है कि कुछ भी नहीं है। ये प्यार दीवानगी की हदों को पार कर देता है। ऐसा होता है twinflames का प्यार, क्योंकि इसमें बहुत ज़्यादा आकर्षण होता है और ये आकर्षण मैग्नेट की तरह होता है, क्योंकि twinflames मैग्नेट के वो दो टुकड़े हैं जो चाहे कहीं भी रहे, उनका एक दूसरे के लिए जो खिंचाव है वो कभी भी ख़त्म नहीं होता। सेकंड पॉइंट है भूल न पाना। आप जब अपने ट्विन से मिलते हैं और कुछ समय के बाद जब सेपरेशन हो जाता है और आप उन्हें भूलने की कोशिश करते हैं या उनसे मूव ऑन करने की कोशिश करते हैं तो ये नहीं हो पाता, क्योंकि आप दोनों एक ही सोल हैं। आप दोनों का past life connection है, सोल टू सोल की एक जर्नी है आपकी, जिसकी वजह से आप कितनी भी कोशिश करें आप उनसे अलग नहीं हो पाएंगे। आप ये भी सोचेंगे कि मैं इनसे डिस्कनेक्ट होकर किसी और के साथ कनेक्शन में चला जाऊं या चली जाऊं, लेकिन ये भी नहीं हो पाता। या तो आपके कनेक्शन उनसे बार-बार ब्रेक होंगे या उनके साथ कनेक्शन में रहने के बाद भी आप संतुष्ट नहीं होंगे। वो खुशी, वो सुकून जो आपको अपने ट्विन के साथ मिलती थी वो उनके साथ नहीं मिल पाएगी, क्योंकि यहाँ पर एनर्जी का गेम है। आपकी एनर्जी सिर्फ आपके ट्विन से मैच होती है, न कि सोलमेट या कार्मिक के साथ। थर्ड पॉइंट है दिव्य प्रेम की अनुभूति।
आप अपने ट्विन के साथ जिस प्रेम को अनुभव करते हैं वो प्रेम दिव्य प्रेम होता है, ईश्वर का प्रेम होता है। अनकंडीशनल लव को पहली बार आप महसूस कर रहे होते हैं एक साथ, इसीलिए ये प्रेम कभी भी भुलाया नहीं जाता, क्योंकि ईश्वर का प्रेम ऐसा अनंत प्रेम है जिसे कोई भी भूल नहीं सकता। और twinflames उसी अनंत प्रेम को, उसी दिव्य प्रेम को अनुभव करते हैं एक साथ। इसलिए चाहे कितनी भी कोशिश कर ले आप एक दूसरे से भागने की, डिस्कनेक्ट होने की, आप अलग हो ही नहीं सकते। चाहे आप सिटी बदल दे, कंट्री बदल दे, देश परदेश चले जाए, लेकिन ये सोल कनेक्शन कभी भी ब्रेक नहीं होता, क्योंकि आप फाइव डी में हमेशा एक होते हैं। तो ये जर्नी दिव्य प्रेम की जर्नी इसलिए कही जाती है क्योंकि ईश्वर के प्रेम से आपको मिलाने के लिए ही, अपने उद्देश्य से जोड़ने के लिए ही आपका ट्विन आपके जीवन में प्रवेश करता है और उसकी पूरी कोशिश होती है कि आप अपने उद्देश्य से जुड़े, अपनी जर्नी को पूरा करें। हालांकि आप इस बात को नहीं जान रहे होते हैं, इस सोल कनेक्शन को नहीं जान रहे होते हैं। इस जर्नी में परमात्मा के प्रेम को प्राप्त करना ही इस जर्नी का सार है। और जब आप डिवाइन में मर्ज हो जाते हैं, अपने उद्देश्य तक पहुंच जाते हैं, तो आपकी जर्नी पूरी हो जाती है। और ये एक सोल के लिए नहीं, दोनों के लिए है, यानी कि डीएम और डीएफ दोनों के लिए। दोनों को ही जागृत होना है और दोनों को ही अपने उद्देश्य से जुड़ना है और अपनी जर्नी को कंप्लीट करना है। फोर्थ पॉइंट है जन्म जन्मांतर का साथ। जब आप पहली बार मिलते हैं तो आपको ऐसा लगता है कि हम पहले भी मिल चुके हैं, हमारी जान पहचान बहुत पुरानी है और ये जान पहचान जन्मों जन्म की होती है, जन्म जन्मांतर की होती है। पता नहीं कितने ही जन्मों से आप एक साथ आ रहे होते हैं इस अर्थ प्लेनेट पर अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए। लेकिन एक बार फिर से आप आए हैं और जब आप एक बार फिर से मिलते हैं तो आपकी सोल ये जान जाती है कि इनके साथ मेरा कोई past life connection है। ये जन्मों जन्मों का साथ जो शिव शक्ति कॉन्सेप्ट कहलाता है, जिसमें माँ शक्ति ने शिव जी के लिए बड़ी कठिन तपस्या की थी और ये तपस्या जन्मों जन्मों की थी और बहुत कठिन परिश्रम और तप के बाद उन्होंने शिव जी को पाया था। तो वही बात twinflames के जीवन में भी दिखाई देती है कि वो भी जन्मों जन्मों से आ रहे होते हैं अपने प्रेम को पूरा करने के लिए, अपने उद्देश्य को पूरा करने के लिए।
फिफ्थ पॉइंट है दिव्य संकेतों का मिलना।
twin flame journey Divya संकेतों से भरी हुई है। जब आप अपने ट्विन से सेपरेट हो जाते हैं तो जो डिवाइन फेमिनाइन है उनको पहली बार डिवाइन के द्वारा वो सारे साइन एंड सिम्टम्स मिलने शुरू हो जाते हैं जो इस twin flame journey के हैं, जिसमें उन्हें यही बताया जाता है कि जो तुम्हारी लाइफ में आया था वो तुम्हारा ट्विन था और वो तुम्हारी अवेकनिंग के लिए आया था। तो उस वक्त आप उन सारी बातों को देख रहे होते हैं, चाहे वो सिंक्रोनिसिटी हो, एंजलिक नंबर्स हो, फेदर्स का मिलना, देवी देवता के दर्शन, शिव शक्ति, राधे कृष्ण, ड्रीम में, विज़न में। तो इस प्रकार के दिव्य संकेत जो डिवाइन आपको देते हैं, आपको मालूम होगा कि जब आप अपने ट्विन से मिले थे तो उसके कुछ समय के बाद आपको आपके ट्विन का नाम, उनके डेट ऑफ बर्थ का नंबर बार-बार दिखाई देने लगा, सुनाई देने लगा। यहाँ तक कि उनसे जुड़ी हुई चीज़ें जो वो इस्तेमाल करते थे वो भी आपको दिखाई देती थी। वो इसलिए क्योंकि आपका सबकॉन्शियस माइंड एक होता है और जब आप पहली बार अपने ट्विन से मिलते हैं तो ये डिवाइन का एक इशारा होता है, एक ऐसा संकेत होता है कि तुम्हारा ट्विन तुम्हारी ज़िंदगी में भेज दिया गया है। क्योंकि जब आपकी सोल अपने ट्विन को ढूंढती रहती है और आपका ट्विन जब आपको मिलता है तो वो इंतज़ार ख़त्म हो जाता है। उसके बाद आपको ये सारे साइन एंड सिम्टम्स मिलने शुरू होते हैं। हर जगह आपके ट्विन का ही नाम और उनके डेट ऑफ बर्थ का नंबर दिखना और सुनाई देना, इसीलिए क्योंकि ये आपके लिए एक मैसेज है डिवाइन का कि जिसे तुम ढूंढ रहे थे वो तुम्हारे पास भेज दिया गया है।
सिक्स पॉइंट है समान भाव को महसूस करना। एक नॉर्मल जर्नी में यह हो सकता है कि उनका प्रेम एक तरफा हो, एक दूसरे से प्यार करता हो और दूसरा उसे प्यार न कर रहा हो, इसे एक तरफा प्यार कहा जाता है। लेकिन twin flame journey में प्यार कभी भी एक तरफा नहीं होता, दोनों ही एक समान प्यार करते हैं और उनका सुख और दुख, हंसी खुशी एक ही होता है। अगर dark night of the soul में जाते हैं दोनों में से कोई भी, तो दूसरा उसे महसूस करता है। जब DM dark night of the soul में जाते हैं तो डीएफ उसे महसूस कर लेती है क्योंकि वो बहुत ज़्यादा इंट्यूटिव होती है। अगर डीएफ को बेचैनी होती है, तकलीफ होती है, तो ये बात डीएम को भी पता चल जाती है। दोनों का सोल कनेक्शन होता है, हार्ट टू हार्ट कनेक्शन होता है, दोनों का दुख एक होता है, दोनों की खुशी एक होती है।
ऐसा नहीं कि एक रो रहा है और दूसरा हंस रहा है। अगर एक को तकलीफ है तो दूसरा उसके दर्द को महसूस करेगा और ये twin flame journey उस दर्द को, उस प्रेम के दर्द को महसूस करने की ही जर्नी है, क्योंकि इस जर्नी में जितना ज़्यादा प्यार होता है उतना ही ज़्यादा दर्द भी होता है। आपके ट्विन से बिछड़ने का जो दुख है वो इतना ज़्यादा होता है जिसकी कोई सीमा नहीं है। इसीलिए कहते हैं कि twinflames एक साथ जलते हैं, क्योंकि वो दो नहीं एक ही होते हैं। सेवन्थ पॉइंट है, डिवाइन आपके ट्विन को आपसे दूर जाने नहीं देते। आप अपने ट्विन से मिलते नहीं बल्कि मिलवाए जाते हैं, डिवाइन टाइम के अनुसार, डिवाइन प्लान के अनुसार, और उसके बाद ये जर्नी शुरू होती है। आपने महसूस किया होगा प्रारंभ में जब आपका यूनियन हुआ था थ्री डी में, तो आप बार-बार मिलते थे, आपने कोशिश भी नहीं की, आप चाहते भी नहीं थे, लेकिन आपका ट्विन बार-बार आपके सामने आ जाता था। ये वही प्लान है डिवाइन का कि वो आपको आपके ट्विन से मिलवाते हैं बार-बार। लेकिन जब सेपरेशन हो जाता है तो चाहे आप हजार कोशिश करें, लेकिन उसके बाद भी वो नहीं मिलता, क्योंकि यहाँ पर भी डिवाइन का प्लान होता है कि आप खुद पर काम करिए और उसके बाद वो वापस आएगा। जब आप खुद पर काम करते हैं, अपने इनर डी एम डी एफ को बैलेंस करते हैं, वैसे ही आपका ट्विन फिर से आता है। तो ये वो स्थिति है कि जब आप अपने भीतर काम करते हैं, आपका इनर डी एम डी एफ बैलेंस होता है, तो बाहर का जो आपका ट्विन फिजिकल फॉर्म में है वो आपके पास आ जाता है। अगर वो अवेकन नहीं है, ऑन ऑफ सिचुएशन में है, तो भाग जाएगा, लेकिन अगर वो पूरी रीति से अवेकन है तो वो रह जाएगा, यानी कि आपका एक हारमोनियस रियूनियन होगा। तो इस स्थिति में कि जब तक आप खुद पर काम कर रहे हैं, डिवाइन आपके ट्विन को कहीं जाने ही नहीं देते। भले वो थर्ड पार्टी में चले जाए, उनकी फैमिली बन जाए, वो शादी कर ले, लेकिन आपके ट्विन आपसे कभी अलग होंगे ही नहीं। वो शादी के बाद भी आएंगे। अगर उनकी अवेकनिंग हो चुकी है तो वो अपने इस सोल कनेक्शन को मानेंगे। ये पूरा का पूरा डिवाइन प्लान होता है, क्योंकि डिवाइन आपकी सोल को, आपके ट्विन को आपसे अलग होने नहीं देते। एट्थ पॉइंट है सोल की जर्नी। ये जर्नी सोल की जर्नी इसलिए कहलाती है क्योंकि आप एक ही सोल हैं, अलग-अलग बॉडी में।
लेकिन जब तक आप इस बात को समझ न ले, आपकी जर्नी पूरी नहीं होती, क्योंकि जब तक आपकी मानसिकता थ्री डी की है तब तक आप यही समझते हैं कि मेरा ट्विन मुझसे अलग है, और जब वो आपको छोड़कर चला जाता है तो आप गिले शिकवे शिकायतें करने लगते हैं और इसकी वजह से आप में बहुत से वुंड्स, ब्लॉकेजेस आ जाते हैं और आपकी जर्नी स्टक हो जाती है। लेकिन ये जर्नी सिखाती है कि जब आप खुद पर काम करते हैं तो खुद को हील करते हैं, अपने तमाम ब्लॉकेजेस को क्लियर करते हैं। इस वजह से आप अनकंडीशनल लव में आ जाते हैं और सामने वाले को उनकी बातों के लिए, उनके व्यवहार के लिए क्षमा कर देते हैं और इसके द्वारा खुद को मुक्त करते हैं और अपनी जर्नी में आगे बढ़ जाते हैं। इस वजह से आपका एक बार फिर से रीयूनियन होता है, क्योंकि जब तक आप अनकंडीशनल लव में नहीं आएंगे तब तक रीयूनियन नहीं होता। प्रेम ही प्रारंभ है और प्रेम ही अंत है। स्टेट ऑफ माइंड, आपको चेतना के स्तर पर वहाँ पहुँचना है जहाँ पर आप ये कह सके कि मेरा ट्विन कोई और नहीं, मेरे ही भीतर है, मुझ में ही है, मैं ही मेरा डीएम हूँ और मैं ही मेरा डीएफ हूँ। मैं कंप्लीट हूँ, मैं अधूरा नहीं हूँ। अगर आप ये कहते हैं तो निश्चित ही आप अपने भीतर शिव शक्ति को मर्ज कर चुके हैं, आपका इनर यूनियन हो चुका है। ऐसी स्थिति में आप एक हारमोनियस यूनियन को पाते हैं। फाइव डी में आपके ट्विन से आपका रीयूनियन होता है और उसके बाद थ्री डी में भी आपका रीयूनियन होता है। तो यहाँ पर ज़रूरी यही है कि उस स्टेट ऑफ माइंड तक पहुँचे, और वो तभी होगा जब आप चेतना के स्तर पर आगे बढ़ेंगे। नाइन्थ पॉइंट है एक बार फिर से मिलना। अगर आप ट्रू ट्विन हैं, अपने ट्विन से सेपरेट हो चुके हैं, कितने ही वर्ष हो चुके हैं, लेकिन आपने अगर खुद पर काम किया, खुद को हील, बैलेंस और कंप्लीट किया, तो एक बार फिर से आपके ट्विन का आना होता है और एक हारमोनियस यूनियन होता है, और ये डिवाइन प्लान के अनुसार होता है, क्योंकि जिसे आप बाहर ढूंढते रहते हैं वो आपके भीतर ही होता है। फ़र्क बस इतना है कि अपनी मना स्थिति को बदलना है, अपने नज़रिए को बदलना है कि आप उन्हें बाहर नहीं बल्कि अपने भीतर ढूंढें। आपके सात चक्र की जो यात्रा है वही आपके ट्विन को आपके सामने लाती है, क्योंकि जो फिजिकल फॉर्म में बाहर दिख रहा है वो तो सिर्फ एक कारण है, एक माध्यम है कि आपको आपके उद्देश्य से जोड़ना है। लेकिन जो रियल ट्विन है वो तो आपके ही भीतर है। जब आप अपनी चेतना में आगे बढ़ते हैं तो अपने ट्विन से अपने ही भीतर मिलते हैं, जिसे इनर यूनियन कहते हैं। और जब इनर यूनियन होता है तो बाहर भी यूनियन होता है। तो ये डुअलिटी से नॉन डुअलिटी में प्रवेश करने की एक जर्नी है, वननेस को जानने की, अनकंडीशनल लव को पहचानने की। ये थ्री डी से फाइव डी की यात्रा इसलिए कही जाती है क्योंकि आप शारीरिकता से प्रारंभ होते हैं और आत्मिकता तक पहुंचते हैं और इसमें आपका ट्विन ही कारण बनता है आपको ईश्वर तक पहुंचाने में, आपको आपके उद्देश्य से जोड़ने में। क्योंकि जो काम आपकी सोल कर सकती है वो कोई और नहीं कर सकता और आपका ट्विन आप ही हैं। आपको अपनी पहचान के साथ देखकर, अपने मुकाम पर देखकर सबसे ज़्यादा अगर खुश होता है तो वो आपका ट्विन ही होता है। और उस वक्त आप खुद पर नाज कर रहे होते हैं कि मैंने अपने उद्देश्य को पा लिया। तो यहाँ पर दो नहीं है, यहाँ पर एक ही है। इस बात को समझना कि आप दिखाई तो देते हैं दो, लेकिन है एक, एक ही सोल है। और उसे कभी बाहर मत ढूंढना, उसे अपने भीतर ही ढूंढना, और तब आपका रीयूनियन होगा जरूर, क्योंकि ये डिवाइन प्लान के अनुसार होता है। तो प्रियो, ये सोल की जर्नी है, ये अनकंडीशनल लव की जर्नी है, ये जन्म जन्मांतर की जर्नी है। आपके twin flame के साथ आपका एक सोल कनेक्शन, एक जन्म जन्मांतर का नाता होता है जो अटूट है, जो कभी टूट ही नहीं सकता। तो आप खुद पर काम करिए और अपनी इस जर्नी को पूरा करिए ताकि आपके ट्विन की भी जर्नी पूरी हो और आप दोनों की जर्नी एक जर्नी बन जाए। तो प्रियो, आज के लिए इतना ही, फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक के लिए take care and God bless you all. मेरी सोल फैमिली, आप सभी की जर्नी पूरी होए।